पर भारी पड़ा और ये परिवारवाद वाला क्या मसला है? राजभर जी कह रहे हैं भैया हम तो संघर्ष से आए हैं और इनको सुपारी वाली बात बड़ी कलेजे में लग गई है।
देखिए, सबसे पहले बात तो आज राहुल गांधी की संसद में वापसी के भाषण के तौर पर देखी जा सकती है कि आज बहुत बड़ा मौका था और राहुल गांधी चाहते तो इस मौके को बेहतर ढंग से भुना सकते थे, लेकिन आज उनकी सियासत में जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ रही वो मणिपुर रही और उस पर जब जब वो आए तब तब वहाँ पर कोई ना कोई हंगामा हो गया। तो ये मणिपुर राहुल गांधी के पाँच महीने के लौटने के बाद सदन में स्पीच में सिर्फ मणिपुर एक इम्पॉर्टेंट मामला रहा जिस पर बवाल होता रहा। आज इस देश में जब जब भ्रष्टाचार की बात आती है, परिवारवाद की बात आती है, तो आप देखिए कि ये राजनीतिक पार्टियां खाली एक दूसरे को ताना मारती हैं। इस पर उनको एक बहाना चाहिए कि ये गलत है, वो गलत है, वरना इस देश में जग जाहिर है कि भ्रष्टाचार और परिवारवाद हर युग में रहा, हर पार्टी में रहा, हर सरकार में रहा, कोई इससे अछूता नहीं रहा। लेकिन जब अपनी सुविधा हो दूसरे पर इस पर ठप्पा लगा दो और भ्रष्टाचारी कह दो, परिवारवादी कह दो। आप जानते हैं कि इस देश में पहलवान का बेटा पहलवान नहीं हो सकता, आईएएस का बेटा है आईएएस नहीं बन सकता, लेकिन नेता का बेटा मंत्री, विधायक, सांसद सब बन सकता है और वही बनता है। और जब ऐसी कोई स्थिति आती है तो उसी के परिवार के लोगों को टिकट दिया जाता है। तो ये परिवारवाद हर युग की डिमांड रही है। और जो लोग ये कहते हैं कि भ्रष्टाचार और परिवारवाद को मिटाना है, ये उसी तरह की बात है जैसे इस देश में गरीबी को मिटाने की बात हमेशा होती रही। इस देश से न कभी गरीबी मिटी, न भ्रष्टाचार मिटा, न परिवारवाद मिटा और न ये मिटेगा, क्योंकि जब अपनी जरूरत है तो सबको गले लगाने के लिए राजनीतिक लोग तैयार रहते हैं। तो ये मिटने की बात तो नौबत तो कभी आ ही नहीं सकती। ब्रजेश जी, आज राहुल गांधी ने भाजपा पर अटैक तो किया, लेकिन आप जानते हैं कि इस देश में बहुत सारी बातें जुमलेबाजी बनकर रह गई हैं। अगर इस देश से गरीबी खत्म हुई होती तो राशन लेने वालों की संख्या बढ़ती नहीं हर साल। जो फ्री मुफ्त का राशन और मुफ्त का जिनको खातों में पैसा चाहिए और जो अकर्मण्य और कर्महीन बनाती है चीज़ों को, जो लोग सुविधा भोगी हैं मुफ्त की चीज़ों के लिए, जो रेवड़ियों के ऊपर आश्रित लोग हैं, वो इस देश के लिए अच्छा नहीं है। देखिए, राहुल गांधी इसलिए मारक भाषण नहीं कर पाते क्योंकि शायद उनकी हिंदी उतनी अच्छी नहीं है, उनके पास इतनी लय नहीं है, और यही वजह है कि उनके इंतज़ार चाहे जितना लंबा हुआ, लेकिन वो मणिपुर मणिपुर पर आकर रुक, रुक गए। एक बार उन्होंने हरियाणा का भी नाम लिया, लेकिन उनका भाषण संक्षिप्त था। ये जरूर है कि अब bjp राहुल गांधी को पप्पू कह के नहीं घेरती है। शायद bjp को नुकसान होता है पप्पू नाम से, तो पप्पू वाली छवि को राहुल गांधी बदल चुके हैं, वो थोड़ा मजबूत हुए हैं, इसमें कोई शक नहीं है। और अभी उनके सामने बहुत सारे मौके आएंगे देश में, क्योंकि उनके पास उम्र लंबी है। आज इस बात की भी तारीफ हुई है कि अमित शाह ने गृह मंत्री के तौर पर अपनी जिम्मेदारियों में ये बात स्वीकार की कि मणिपुर की घटना ने उनको तकलीफ दी और उनकी सरकार की जिम्मेदारी है कि मणिपुर की स्थिति को सामान्य करे। एक बड़े नेता को ये बात स्वीकार करने चाहिए और इसमें कोई हर्ज भी नहीं है। लेकिन हर कोई ये जानता है कि जब चुनाव आएगा तो न मणिपुर न भ्रष्टाचार, तब खाली हिंदू मुसलमान चलेगा और तब खाली चलेगा कि राशन कितना मिलत बा है, रुपया कितना आ रहा है और किस जात के कौन से प्रत्याशी को टिकट दिया गया है। सियासत में बहुत लंबे रास्ते लोगों को अभी तय करने हैं और जो लोग आज सत्ता में हैं वो अपने कुछ गुणों के नाते हो सकता है टिके हैं। हर आदमी का अपना एक वक्त होता है और आज इस देश की सियासत में भाजपा का वक्त चल रहा है। ये जरूर है कि सरकारों के सामने चुनौतियां आती हैं और उनसे उनको निपटना होता है। एक साहित्यकार ने लिखा है कि जो लोग सियासत में दांवपेच करते हैं, अगर उन्हें हम जवाब नहीं दे पाते तो उन्हें ऊपर वाला जवाब देता है और उसके जवाब बड़े लाजवाब होते हैं। इसलिए ज़रूरी नहीं कि हर चीज़ के लिए लड़ाई की जाए। जिम्मेदारियों को निभाने वाले अगर मुकरते हैं तो उन्हें वक्त जवाब देगा। भारत की सियासत में राहुल गांधी को लेकर bjp अटैकिंग है, उसके पीछे कारण एनडीए का गठबंधन, इंडिया का गठबंधन है। हालांकि उस गठबंधन में वोट नहीं डाल रहे हैं कुछ उनके साथी, उसको लेकर भी संशय है, लेकिन एक मजबूत विपक्ष राज्यसभा में उभरा है, इसमें कोई शक नहीं है। जो आपने बात कही कि bjp को ये चिंता में डालती है और bjp को इसकी चिंता है भी, भले बोले ना, लेकिन अंदर खाने उस पर काम उनका चलता रहता है। सुनिएगा,
जी।
कि तमाशा खूब मेरे सरकार तुम मेरे हाल पर करवाओ, मगर कभी हवा जो बदली तो कोई खैर खा न मिलेगा। और और कब तक मिलने का मौका मिलता नहीं है रोज, इसलिए आज हमने लफ्जों से तुम्हें छुआ है।
जी। बहुत शुक्रिया वीरेंद्र जी, मैं उम्मीद करता हूं कि नाजिम नकवी साहब आपको शेर के ज़रिए ही जवाब देंगे। बहुत शुक्रिया आपका। संजीव।